वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. मैं आयुषी मदान आपके सामने लेके आई हूँ अगस्त महीने के आखिरी के करंट अफेयर्स, जो हमारा आखिरी सप्ताह है उससे जुड़े हुए सारे करंट अफेयर्स, जिसके तहत आपका पूरा अगस्त के महीने के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को यहाँ पे कवर करवा दिया जाएगा। इनके रिवीजन के लिए आप सभी लोग जो मंथली करंट अफेयर की फाइल आती है उससे रिवाइज कर सकते हैं, और आप लोग अगर चाहें तो डेली करंट अफेयर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये यहाँ पर मैं डेली करंट अफेयर्स अपलोड करती हूँ, एक बजे ये डेली पब्लिक हो जाती है, तो उनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। उससे आपकी प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तैयारी के लिए जो जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है सारे कवर हो जाएंगे। बाकी इसकी अगर हम बात करें डेली करंट अफेयर्स की, ये भी आप उसमें फॉलो कर सकते हैं, और साथ ही साथ जो हम लोग ये हर वीक का बनाते हैं उससे भी बहुत सारे आपके क्वेश्चंस कवर होंगे। अगर आपने हाल फिलहाल में यूपीएससी का दिया हुआ capf का एग्जाम और सीडीएस का एग्जाम देखा हो तो ये दोनों ही एग्जाम उतने ही ज्यादा जरूरी है, और उनके पेपर्स और इनके करंट अफेयर्स को आप देखोगे तो 20 से 25 क्वेश्चंस आए हैं। और अगर आपने series हमारी डेली फॉलो करी है तो आप आसानी से वो क्वेश्चंस को भी कर सकते थे। आप इसमें ये है हमारे दो नंबर्स, इन दोनों नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं। इन नंबर्स से आपको जो भी पीडीएफ चाहिए वो आपको पेड पीडीएफ मिल जाया करेगी। आप इन पे दिए गए नंबर्स पे कॉल करके हमारे ग्रुप्स को टेलीग्राम पर सबको ज्वाइन करके अपने आगे की तैयारी कर सकते हैं। जैसे कि हम हमेशा करंट अफेयर्स में शुरुआत करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट दिवस से, डेज से। तो सबसे पहला है वुमेन इक्वालिटी डे, महिला समानता दिवस। महिला समानता दिवस का अर्थ होता है कि जिसमें महिलाओं को एक जैसा सम्मान जो है वो मिलना चाहिए। इक्वालिटी के ऊपर जैसे हम हमेशा बात करते हैं, तो उसी के लिए वुमेन इक्वालिटी डे मनाया जाता है। कौन सी डेट को मनाया जाता है? 26 अगस्त को। इस बार भी ये जो है 26 अगस्त को मनाया गया था। सबसे पहली बार 1973 में मनाया गया था, सबसे पहली बार। इसीलिए इसको अब 50 साल कंप्लीट हो चुके हैं। आप किसी भी अगर दिवस को 50 साल कंप्लीट होते हैं तो हमारे लिए वो ज्यादा जरूरी बन जाता है, क्योंकि उससे सवाल आने का चांस बढ़ जाता है। 50 साल, 100 साल, 25 साल, कुछ ऐसा अगर कुछ रहा है तो उससे क्वेश्चन आने का चांस थोड़ा बढ़ जाता है। तो ये 1970 में इसको असल में शुरू किया था और फिर प्रॉपर तरीके से 1973 से इसको लागू करवा दिया गया। और इसके लिए एग्जीबिशन भी होती है। इंटरनेशनल वुमेन डे की बात नहीं हो रही, वो तो 8 मार्च को आता है, वो नहीं मैं बात कर रही, ये वुमेन इक्वालिटी डे है। क्लियर हुआ सबको यहाँ तक?
ऐसे ही अगला एक दिवस है राष्ट्रीय खेल दिवस, national sports day. Sports day के बारे में तो सबने सुना होगा, स्कूल्स में मनाया भी है हम लोगों ने, लेकिन ये डेट में कौन सी आता है ये बहुत कम बच्चों को पता होता है। उनतीस अगस्त। ऐसा क्या हुआ था उनतीस अगस्त को कि हमने भारत के लिए इसको स्पोर्ट्स डे डिक्लेयर कर दिया? तो इस दिन हॉकी के लेजेंड मेजर ध्यानचंद सिंह, इनका बर्थडे आता है। इनका नाम आप सभी लोगों ने जरूर हो, सुना होगा, सभी लोग इससे वाकिफ होंगे। तो नेशनल स्पोर्ट्स डे इंडिया का मेजर ध्यानचंद, ध्यानचंद जो है तीन बार ओलंपिक गोल्ड मेडल लेके आ चुके हैं, 1928, 1932 और 1936 में। चार चार साल के गैप में आप याद कर लीजिएगा, तीन बार गोल्ड मेडल लाए थे, 28, 32, 36, तीन चार चार साल के गैप में है, इसको याद कर लेना। वो ये वो समय है जब हॉकी पे भारत का वर्चस्व हुआ करता था। Greatest hockey player major Dhyanchand, इनका जन्म इलाहाबाद में हुआ था। उस समय वो आगरा और अवध का यूपी के नाम से जाना जाता था और दिल्ली के एम्स में, All India Institute of Medical Science में इनकी डेथ हो जाती है। इनको मेजर की रैंक मिली है, इन्होंने इंडियन आर्मी में, ब्रिटिश आर्मी में भी, उसके बाद फिर हमारी आर्मी में भी सर्व किया है। क्लियर हुआ? तो ये सब बातें भी आपको दिमाग में रखनी है, थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। इन्हें मैजिशियन, ये क्वेश्चन एक बिल्कुल एफकेट का एग्जाम हो गया जैसे, या R O A R O हो गया, या असिस्टेंट का एग्जाम हो गया, ऐसे एग्जाम्स में जो है ये सवाल पूछे जाते हैं कि कौन से ऐसे पर्सन थे जिनको विजार्ड के नाम से, मैजिशियन के नाम से जाना जाता है। तो ऐसे व्यक्ति जिनको इन निकनेम से जाना जाता है वो है मेजर ध्यानचंद, क्योंकि इन्होंने 185 मैचेस में 570 गोल्स किए हैं, हजार से ज्यादा मैचेस खेले। इनकी खुद की बायोग्राफी है जिसे हम ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, और ऑटोबायोग्राफी का नाम है गोल, क्योंकि इनकी लाइफ का यही गोल था। क्लियर हुआ? बीबीसी ने इनको बहुत सारे अलग-अलग नामों से जाना है। इनको पद्म भूषण, पद्म विभूषण, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड इनके नाम पे है। पहले मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ये स्पोर्ट्स का, खेल के इसमें सबसे बड़ा अवार्ड कहा जाता है, जो कि हमारे राष्ट्रपति द्वारा प्रेजेंट किया जाता है। अभी हाल फिलहाल में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड अचंता शरत कमल, जो कि टेनिस प्लेयर हैं, प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है भारत के, ten times senior national champion रह चुके हैं, तो उनको ये अभी हाल फिलहाल में ये अवार्ड दिया गया, तो बिल्कुल रीसेंट अवार्ड उनको दिया गया है। अच्छा, पहली बार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जो दिया गया था वो विश्वनाथन आनंद को दिया गया था। आप सभी लोग विश्वनाथन आनंद को जरूर जानते होंगे, पाँच बार वर्ल्ड चेस चैंपियन रह चुके हैं।
तो उनको सबसे पहली बार दिया था। ये सब जो बातें मैं आपको एक्स्ट्रा बता रही हूँ ना, इनको लाइट मत लीजिएगा, इनको आपने सिर्फ सुन के नहीं खत्म करना है। ये सारी बातें जो मैं बता रही हूँ आपको, जो जो इसमें से नहीं पता है वो लिख लीजिए, ठीक है। फर्स्ट किसको मिला, रिसेंट किसको मिला, किसके नाम पे है, तो ये सब बातें आप लिख लीजिएगा, क्योंकि लिखी हुई चीजें अक्सर लंबे समय तक याद रहती है, ठीक है। तो आप लोग इसको कंप्लीट कीजिए, लिखिए इनको। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, वो है हमारी डिफेंस की news. तो डिफेंस की इस हफ्ते की दो इंपॉर्टेंट news रही हैं, क्योंकि दो इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेस हुई हैं। पहली हुई है ब्राइट स्टार एक्सरसाइज। ये इंडिया ने आयोजित नहीं करी है, लेकिन इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। यहाँ पर 27 अगस्त से 16 सितंबर तक चलेगी एक्सरसाइज। एक्सरसाइज का नाम है ब्राइट स्टार। कहाँ पे हो रही है? क्यारो। क्यारो कहाँ पर है? इजिप्ट में। सुना होगा सभी लोगों ने इजिप्ट का नाम, और क्यारो भी सुना होगा। सबसे मोस्ट डेवलप्ड जो जगह है ना इजिप्ट की, that is the Cairo. तो मतलब बहुत ज्यादा फेमस कही जाती है। तो ब्राइट स्टार एक्सरसाइज के बारे में याद रखिएगा, इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट किया है और ये एक्सरसाइज में हमारी एयरफोर्स पार्टिसिपेट करने के लिए पहुंची है। इसमें यूएसए, सऊदी अरेबिया, ग्रीस, कतर, अकेली एक कंट्री नहीं आती, बहुत सारी कंट्रीज यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए पहुंचे। इंडिया भी पहुंचा है, इसलिए अपने को ज्यादा पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में इंडिया से जुड़ी हुई एक्सरसाइज सबसे ज्यादा जरूरी रहती है। अभी यूपीएससी का एनडीए एग्जाम हुआ है अभी 3 सितंबर को, उसमें भी इससे सवाल आ चुका है, मतलब not this exercises के टॉपिक से सवाल पूछा गया है। तो एक्सरसाइजेस के टॉपिक से 100% सवाल आते हैं, आप पढ़ के जरूर जाइएगा। हमारे इंडिया एयरफोर्स में MiG aircraft, C seventeen aircraft, C one thirty aircraft, I L seventy eight aircraft, ये सारे एयरक्राफ्ट वहां पे पहुंचे, ठीक है। तो दोनों कंट्रीज यहाँ पर मिलकर के बहुत अच्छे से यहाँ पर अपना काम भी देखेंगे, डिफेंस के मामले में अपने जितने भी चीजें हो सकती हैं उसको बेटर बनाने की कोशिश करेंगे। आपको क्या याद रखना है कि इसमें कौन सी कंट्री के वेन्यू कौन सा था, वेन्यू हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी रहता है। तो आप लोग अपना वेन्यू जरूर याद करके जाइएगा। अगर आप वेन्यू याद नहीं रखोगे तो I would say कि आप ही का नुकसान करोगे आप, ठीक है। क्यारो क्या है? कैपिटल है इजिप्ट की, ठीक है, बताया ना मैंने, इजिप्ट की कैपिटल है और वहीं पर ही नाइल नदी भी वहीं से निकलती है। चलिए अगली ऐसे ही एक और एक्सरसाइज आती है जिसका नाम है ऑसिंडेक्स। अब नाम से आप समझ गए होंगे ऑसिंडेक्स, ऑस का यहाँ पर अर्थ है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, ए यू एस से ऑस्ट्रेलिया, I N से इंडिया, ई एक्स से एक्सरसाइज। तो ऑस्ट्रेलिया इंडिया की एक जॉइंट एक्सरसाइज यहाँ पे कंडक्ट होती है जिसका नाम है ऑसिंडेक्स 2023 हुई है। बात ये आती है कि हुई कहाँ पर है। देखिए ये इंडिया ने नहीं कंडक्ट की है, सिडनी में हुई, और सिडनी कैपिटल नहीं है ऑस्ट्रेलिया की, कैपिटल जो है ऑस्ट्रेलिया की कैनबेरा है। ये सिडनी में हुई है, ऑस्ट्रेलिया में लोकेटेड है। ये 22 से 25 अगस्त के बीच में कंडक्ट हो गई हमारे भारत की आईएनएस सह्याद्री। सुना है आप लोगों ने नाम सह्याद्री का?
सह्याद्री वेस्टर्न घाट्स का भी दूसरा नाम है, ठीक है। तो वहां से ही आपने नाम लिया है हमने सह्याद्री अल कलकत्ता। दोनों यहाँ पर पहुंचे हैं और जाके फिफ्थ एडिशन को परफॉर्म किया। कौन सा एडिशन है? फिफ्थ एडिशन है, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी चाउल्स एंड ब्रिस्बेन करके दो और शिप्स हैं जिन्होंने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है। तो याद रखिएगा कहाँ पे हुई है, ये सवाल एक बहुत ही कॉमन सा सवाल बन जाता है और हमसे पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। ये देखिए भाई, सभी लोग पिक्चर को देखेंगे। ये पिक्चर मैंने इंक्लूड करी है आपको एक दिखाने के लिए कि अभी हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को एक अवार्ड से नवाजा गया है, जिस अवार्ड का नाम है ग्रीस का सबसे हाईएस्ट अवार्ड। ग्रीस का एक हाईएस्ट अवार्ड है जिसका नाम है order of the honour, order of the honour. तो ये order of the honour award को जो है किसको दिया गया है? हमारे प्रधानमंत्री को दिया गया है। तो उसी के ऊपर जो है सवाल बनता है। यूपीएससी ऐसा सवाल करती है कि नाम दे के पूछे कि भाई कौन सी कंट्री का है, तो order of the honour Greece का है। ऑर्डर ऑफ द नाइल भी मैंने आप लोगों को बताया है। ऑर्डर ऑफ द नाइल का जो अवार्ड है, ये नाइल अवार्ड किसको दिया जाता है? ये इजिप्ट का था। याद आया सब लोगों को? इजिप्ट का हाईएस्ट अवार्ड। जैसे आपने भारत का, हमारे भारत का कौन सा है? भारत रत्न सबसे बड़ा अवार्ड। इसी प्रकार से order of the Nile Egypt का सबसे बड़ा अवार्ड है। Order of the honour Greece का सबसे बड़ा अवार्ड है। तो ये नाइल और ग्रीस दोनों के हाईएस्ट अवार्ड जो है वो किसको मिले हैं? हमारे भारत के प्रधानमंत्री को मिले। इससे सवाल बनते हैं कि इस तरीके से क्या-क्या नाम है, उनसे ही सवाल बनते हैं, मतलब कहाँ का अवार्ड है ये पूछा जा सकता है। एक मैं आपको और बता दूं, क्योंकि इस पे अभी यूपीएससी ने सीडीएस के एग्जाम में यूपीएससी ने सवाल किया है इसके ऊपर, सुनेंगे भाई। एक order of grand order of chain of yellow star, ये है अवार्ड का नाम। अभी ये हम अवार्ड जो है, मतलब अभी तो नहीं मैं कहूंगी, पहले भी, पहले भी काफी दिन हो गए, ये अवार्ड हमारे भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को दिया गया है। तो भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को यह अवार्ड किस कंट्री ने दिया है, ये यूपीएससी ने सवाल किया था कि order of the chain of yellow star कौन सी कंट्री का हाईएस्ट अवार्ड है। तो आप लोग इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे कि मैम ये इस कंट्री का हाईएस्ट अवार्ड है, ठीक है। और आपका करेक्ट आंसर होगा, बिना गूगल के दीजिएगा, क्योंकि बिना गूगल के ही आंसर फायदे में रहेंगे, गूगल करके तो सभी लोग दे देंगे आंसर।
अगर आपको पता है बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो गूगल करके जाके देखिएगा कि कौन सी कंट्री का हाईएस्ट अवार्ड है। और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कंट्री का नाम लिख करके वो कौन सी कॉन्टिनेंट में है, ठीक है। यहाँ पे आप उस कंट्री का नाम लिखेंगे जिस कंट्री का अवार्ड है ये, और ये कौन सी कॉन्टिनेंट से बिलोंग करती है, महाद्वीप का नाम क्या है, वो भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो ये चीज आप कमेंट बॉक्स में जरूर याद रख के मुझे इन्फॉर्म कीजिए। चलिए, तो ये आप लोगों ने अवार्ड देखा, 1975 में इसको ग्रीस ने स्टार्ट किया था। और अगर मैं अब स्पेशली बात करती हूँ मैं ग्रीस कंट्री की, ग्रीस कंट्री जो है ये यूरोप के हिस्से में पड़ती है। इसे कई बार वेस्टर्न सिविलाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है। ग्रीन्स की, ग्रीस की खुद की कैपिटल है एथेंस। बहुत ही खूबसूरत जगह के रूप में इसको जाना जाता है। असल में इसको हेलेनिक रिपब्लिक के नाम से जाना जाता है और इसके पास में टर्की, बुल्गारिया, अल्बानिया ये कंट्रीज पड़ती है। इसके पास बहुत सारे छोटे-छोटे से आइलैंड्स हैं, बहुत ही सारे आइलैंड्स हैं। तो ग्रीस एक काफी ब्यूटीफुल कंट्रीज में काउंट की जाती है। ये वही जगह है जहाँ पे democracy, philosophy, literature, political science, mathematics, theatre, Olympic games, इन सब की शुरुआत हुई थी। पॉलिटिकल साइंस वर्ड जो है ना, पॉलिस, ये भी यहीं से निकल के आया। ग्रीक्स ने ही अपने आप को पॉलिस में बनाया था, वहीं से पॉलिस का पॉलिटिकल साइंस वर्ड निकल के आ पाया। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल है, अभी द्रौपदी मुर्मू जो है हमारी प्रेसिडेंट, उन्होंने ओनम फेस्टिवल के लिए पूरी एक रिगार्ड्स को यहाँ पर भेजा है। तो अब हमारे लिए जो ओनम फेस्टिवल है वो इम्पोर्टेंट बन जाएगा। देखिए, ओमान एक अलग कंट्री है, आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, ओमान एक अलग कंट्री है। ये मैं ओनम फेस्ट-, फेस्टिवल की बात कर रही हूँ, जैसे हम लोग पढ़ते हैं दिवाली, होली, ऐसे ही केरला में ओनम का बहुत इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है। मलयालीज, केरलाइट्स जो पीपल हैं, वो किंग महाबली के आने की खुशी में, असुर किंग महाबली के आने की खुशी में इस फेस्टिवल को मनाते हैं। पल्लवा डायनेस्टी ने इसको शुरू किया था, ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज इंपॉर्टेंट है, किसने इसको स्टार्ट किया था, ठीक है, डायनेस्टी का नाम जरूरी है। चतुर्दशी तिथि शुल्क प-, अ, शुक्ल पक्ष के दिन श्रावण के महीने में इसको मनाया जाता है। 29 अगस्त को ये सेलिब्रेट किया गया ओनम का फेस्टिवल। हिंदू माइथो-, माइथोलॉजी की अगर मैं बात करूँ तो एक किंग महाबली थे जो कि बहुत ही दयालु और केरला के बहुत बड़े किंग के नाम से जाना जाता है। उनके टाइम में जो उनकी प्रजा थी वो बहुत खुश रहती और किंग से भी बहुत प्यार करती थी। और उनके जो दुश्मन थे, राक्षस गण जो थे, उन्होंने महाबली के पूरे, उनको काफी ज्यादा जलन के मारे उनको वहाँ से हटाने की कोशिश करी थी।
तो इस वजह से जब किंग महाबली जो है उनका वध करके उनको हरा के जब वापस आते हैं, उसी की खुशी में हम लोग यहाँ पर ओनम को सेलिब्रेट करते हैं। क्लियर हुआ सभी लोगों को? बहुत अच्छा और ये बहुत धूमधाम से मनाया जाने वाला एक फेस्टिवल है ओनम। दस दिन की सेलिब्रेशन चलती हैं इसके ऊपर और साथ ही साथ एक राइस फेस्टिवल के रूप में भी जाना जाता है। इसमें राइस को बहुत अच्छे से ग्रो किया जाता है, राइस फेस्टिवल के रूप में भी जाना जाता है। राइस को वहां पे पोकल्लम के नाम से जाना जाता है। और इसी समय वल्लम कली जो है एक रेस होती है, स्नेक बोट एक तरीके से रेसिंग होती है बोट्स की पाम्पा रिवर के किनारे। तो ये भी एक याद रखिएगा, पाम्पा रिवर के किनारे ये एक बोट जो है बोट रेसिंग करी जाती है, स्नेक बोट, ठीक है। ये एक डिस्ट्रिक्ट है केरला का, वहां पे स्नेक की फॉर्म में बोट्स एक तरीके से रेस की जाती है। वहां पे पायसम भी बनाया जाता है ओनम के समय, जो कि राइस मिल्क और शुगर और कोकोनट से मिलके बनता है पायसम। सुना होगा आप लोगों ने जरूर इसका नाम। कथकली डांस परफॉर्म किया जाता है, इसको आप दिमाग में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही एक और इम्पोर्टेंट news है, एक ऐसे पहले भारत के इंडियन पोएट जिन्होंने साहित्य अकेडमी अवार्ड जो है इंग्लिश के लिए जीता था, जिनका नाम था जयंत महापात्रा। इनकी अभी हाल फिलहाल में मृत्यु हुई है। तो हम सो, हम सबसे ये पूछा जा सकता है जयंत महापात्रा जो, या फिर ऐसा भी बन सकता है क्वेश्चन कि ऐसे कौन से पोएट थे जिनको पहली बार साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था। साहित्य अकेडमी एक सबसे बड़ी अकेडमी है जो कि लैंग्वेजेस को प्रमोट करने के लिए बनाई गई है। मंडी हाउस दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स बने हुए हैं। लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए उन्नीस सौ चौरानवे में बनाई गई थी। तो जयंत महापात्रा, इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। इन्होंने इंडियन समर और हंगर जैसी का महान कविताओं को जो है वो लिखा है। उड़ीसा से ये बिलोंग करते थे। इनको आप याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। अगला है शिव शक्ति पॉइंट। मेरे हिसाब से हर एक भारतीय जो इसको पढ़ रहा है अभी, वो जरूर इसके बारे में जानता होगा। नहीं पता तो भी कोई समस्या नहीं है, मैं बता रही हूँ, लेकिन जिनको पता है वो सुन करके इस पूरे को अपने knowledge को और ज्यादा स्ट्रेंथन कर लो। तो शिव शक्ति पॉइंट जो है वो किसके लिए जाना जाएगा, क्या है ये? तो देखिए, शिव शक्ति पॉइंट एक वो पॉइंट डिक्लेयर किया गया है जो कि 23 अगस्त 2023 को जब चंद्र, चंद्रयान थ्री ने सफल लैंडिंग करी थी, उस समय जिस पॉइंट को उसने टच किया है उसे कहते हैं शिव शक्ति पॉइंट। जब हमारे लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान वहां जाके 23 अगस्त 2023 को शाम को 6 बजे के करीब वहां पे लैंड करते हैं, तो उस पॉइंट का नाम शिव शक्ति रखा गया है। और लास्ट टाइम 2019 में जब चंद्रयान टू की जो क्रैश लैंडिंग हुई थी उसका नाम तिरंगा पॉइंट रखा गया है।
National space day declare किया, ये मैंने अपनी पिछली वीडियो में पूरा समझा दिया। अगर आपने इस पूरी वीडियो को नहीं देखा है तो पिछली वीडियो को देखिए, मैंने चंद्रयान, उनके पेलोड्स कितना किलोग्राम थे, कितने बजे क्या क्या चीजें हुई, एग्जैक्ट सारी इंफॉर्मेशन नेशनल स्पेस डे, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, दिवस के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको दी है, आप उसको जरूर पढ़िएगा नेशनल स्पेस डे के बारे में। बाकी इसके अलावा आप तिरंगा पॉइंट और शिव शक्ति पॉइंट को याद रखेंगे। शिव शक्ति पॉइंट और तिरंगा पॉइंट में डिफरेंस है। तिरंगा पॉइंट चंद्रयान टू से जुड़ा हुआ है और शिव शक्ति पॉइंट चंद्रयान थ्री से जुड़ा हुआ है। चंद्रयान हमारा विक्रम लैंडर और रोवर प्रज्ञान की मदद से जो है चंद्रयान तक, चंद्रमा तक पहुँचाया गया है। इसरो ने ये पूरा यहाँ पे स्टार्ट किया है और ये लैंडिंग साइट 26 अगस्त को बताई गई थी इसरो के जो हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है वहाँ पर। लेकिन ये जो लॉन्च हुआ था, ये लॉन्च हुआ था श्रीहरिकोटा तिरुपति में है, आंध्र प्रदेश के अंदर। ठीक है, शिव शक्ति, शिवजी और शक्ति दोनों के रूप में इसको बताया गया। जब नरेंद्र मोदी जो है हमारे प्रधानमंत्री, उन्होंने इसरो के साइंटिस्ट के साथ बेंगलोर में मीटिंग करी, तब यहाँ पर उन्होंने इस नेम को अनाउंस किया है। तो आप सभी लोग एक बार स्पेस डे के बारे में सारा कुछ एक बार जरूर गो थ्रू कर लीजिएगा। अगला आता है हम लोगों का अभी हाल फिलहाल में एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हुई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का ऐसा कहना है कि भाई सुप्रीम कोर्ट जो है उनकी कोई सुप्रीम कोर्ट और सेंट्रल गवर्नमेंट, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट के सामने ये बात क्लियर कर, क्लियर करके रख दी है कि हमारी ऐसी कोई इंटेंशन नहीं है कि हम लोग जो है कॉन्स्टिट्यूशन या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो है हमारी उनमें कोई भी चेंज करें। मतलब कि नॉर्थ ईस्टर्न से जुड़े हुए हमारे जितने भी स्टेट्स हैं उनमें हम कोई भी चेंजेस नहीं करना चाहते हैं। मतलब कि नॉर्थ ईस्टर्न state से जुड़ा हुआ हमारा सिक्स शेड्यूल आप सभी लोग जानते हैं, स्पेशल स्टेटस दिया गया है। कौन सी कंट्री state को दिया गया है? ए टी एम एम वाली स्टेट्स को स्पेशल स्टेटस दिया गया है, right. So A T M M में क्या क्या आता है? A for Assam, T for Tripura, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की बात हो रही है तो सारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ही होंगी। M for Meghalaya and another M for Mizoram. अब बच्चों को कंफ्यूजन ये हो जाता है कि एम से तीन स्टेट्स हैं वहाँ पर, एक मिजोरम, मेघालय, मणिपुर। तो मणिपुर इसमें नहीं है, ठीक है। आपको मैं बहुत अच्छे से बहुत ही प्यारी सी ट्रिक बता रही हूँ, सब कंसंट्रेशन जरा सामने स्क्रीन पे रखो और अपने जो भी आपके ईयरफोन्स हैं या स्पीकर पे रखा हुआ है कैसे भी उसको ध्यान से सुनो। आपको एक बात, पॉलिटी आप लोगों ने पढ़ी है, पढ़ी है या नहीं पढ़ी? अगर नहीं पढ़ी है तो देखो पढ़ो, और अगर पढ़ लिया बहुत अच्छी बात है, तो आप मेरी बात को बहुत अच्छे से समझ पाओगे। पॉलिटी के पूरे सेक्शन में आप लोगों ने स्केड्यूल्स पढ़ा है, आप लोगों ने अनुसूची पढ़ी है, और इन अनुसूचियों में आपने सिक्स शेड्यूल पढ़ा और इस सिक्स शेड्यूल में आपको मैं एक बात बहुत ही क्लियरली बता रही हूँ कि सिर्फ और सिर्फ चार नॉर्थ ईस्ट उत्तर पूर्वी राज्यों का जिक्र है, सिर्फ चार का जिक्र है। चार आपके ए टी एम एम से याद कर लो कि इन चार राज्यों का जिक्र, आसाम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम। ये मिजोरम है और ये मेघालय है, इसमें मणिपुर नहीं है। बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, जब पढ़ते हैं तब तो उनको याद हो जाता है, पर कुछ दिनों बाद ये बात भूल जाते हैं क्योंकि बहुत कुछ पढ़ रहे होते हैं। ये भूल जाते हैं कि इसमें मणिपुर नहीं है, मेघालय और मिजोरम है। तो उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ट्रिक को दिमाग में रखना है, बेसिक बात। ट्रिक क्या होगी? एटीएम में मनी नहीं, एटीएम होता है ना, एटीएम में मनी नहीं, मनी से क्या हो जाएगा? मणिपुर नहीं है उसमें। एटीएम में पैसे निकलवाने जाते हैं, भाई एटीएम में मनी नहीं है तो पैसे कैसे निकलवाएँगे? तो वही याद कर लो, एटीएम में मनी। तो सिक्स शेड्यूल में मणिपुर को छोड़ के चारों स्टेट्स के ऊपर बात है और इन चारों स्टेट्स में अलग से क्या बनाई जाती है? एडीसी, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल। और ये स्वायत्त परिषद जो होती है, ये स्वायत्त परिषद यहाँ पर अपने तरीके से काम करती है, इन चारों के लिए, ट्राइबल पीपल के लिए काम करती है। गारो, खासी, जयंतिया, त्रिपुरा, कार्बी एंगलोंग, बोडो, लाई, चकमा, मीरी, ये सब यहाँ की ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको अलग से सिक्स शेड्यूल के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाऊं जिसमें मैं सारी डिटेल्स के बारे में बताऊं कि एडीसी कौन बनाता है, एडीसी का काम क्या होता है, एडीसी का फंक्शन क्या होता है, रिव्यू कौन करते हैं, इसको बनाते कौन है, रिपोर्ट किसको जाती है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि मैं अलग से सिक्स शेड्यूल के ऊपर प्रॉपरली एक वीडियो बनाऊं। ठीक है, तो अभी आप एडीसी को याद करेंगे, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या अलग से काउंसिल होती है सिक्स शेड्यूल, जो कि यहाँ पे सरकार का ऐसा कहना है कि हम इसमें कोई चेंजेस नहीं लेकर के आ रहे हैं। सिक्स शेड्यूल प्रॉपर तरीके से रहेगा, इसमें इन चारों स्टेट्स की बात है। अब इसमें हम कोई चेंज नहीं ला रहे, हम इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं कर रहे, जो स्पेशल स्टेटस मिला है वो स्पेशल स्टेटस रहेगा ही रहेगा। मेरे हिसाब से बहुत अच्छी सोच है ये, इसमें कोई चेंजेस नहीं होने चाहिए क्योंकि छठी अनुसूची में जो बातें लिखी गई हैं वो उतनी ही जरूरी है जितना पूरे के पूरी सारी चीजें हम पढ़ रहे हैं, उसमें हमारी डेमोक्रेसी इंश्योर रहेगी। ठीक है, अगला आता है इसके अंदर, मैं अगर आपको बताऊँ आर्टिकल 370 और 371 में डिफरेंस, क्योंकि आपको पता है कि आर्टिकल 371 में बहुत सारे स्टेटस और सारी चीजों के बारे में बताया गया है। 370 और 371 में डिफरेंट है। 370 सिर्फ जम्मू कश्मीर से डील करता है, जबकि 371 में बहुत सारी स्टेट्स के बारे में बात की गई।
371 में 371, 371 ए, बी, सी, डी करके बहुत सारे स्टेट्स के बारे में बात की गई है। आर्टिकल 370 एक परमानेंट नहीं था, टेम्पररी था जम्मू कश्मीर का लेकर के, कि जम्मू कश्मीर का अपना कॉन्स्टिट्यूशन हो सकता है, अपना फ्लैग हो सकता है, जबकि आर्टिकल 371 एक परमानेंट प्रोविजन है हर एक state के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये 12 स्टेट्स को कवर करता है, जबकि आर्टिकल 370 केवल और केवल जम्मू कश्मीर को कवर करता था और ये अब हटाया जा चुका है। 31 अक्टूबर 2019 के बाद से आर्टिकल 371 वजूद में नहीं। 31 अक्टूबर 2019 को दो आर्टिकल्स को भारत के संविधान से हटाया गया था, एक आर्टिकल 371 और एक आर्टिकल 35 ए। 35 ए मैंने प्रॉपरली वीडियो जो है हमारी ओनली करंट अफेयर्स के चैनल पर मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया, क्योंकि वो करंट में चल रहा था। आप सभी लोगों को मेरी एडवाइस है कि उस वीडियो को जाकर के जरूर देखें, उस वीडियो को जाकर के समझें कि आर्टिकल 35 ए और आर्टिकल 370 इन दोनों में डिफरेंस क्या है। मैंने पूरा उसमें बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करा है, इसको देखिएगा जरूर, समझेगा जरूर, क्योंकि इससे सवाल आते हैं क्या ये सही डिसीजन था, क्या ये इसमें क्या चेंजेस किए जा सकते थे, तो उसमें आपको पढ़ना। बढ़ते हैं हमारे अगले आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर हील बाय इंडिया का एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स द्वारा। ये एक तरीके से heal by India national health authority, ये वही नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है जो आयुष्मान भारत को भी यहाँ पे भारत में काम करवा रही है। तो ये हमारी जो पूरी एक अथॉरिटी है, ये अथॉरिटी क्या काम करती है? ये अथॉरिटी प्रोजेक्ट्स को यहाँ पर इम्प्लीमेंट करवाती है। तो हील बाय इंडिया एक लोगो यहाँ पर डिजाइन हुआ है उसका भी, और ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है जिसमें होलिस्टिक तरीके से आपको हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी हेल्थ केयर वर्कर्स द्वारा बहुत ही बड़े लेवल। ठीक है, इसकी अलग से वेबसाइट है, आप इसको जाके चेक कर सकते हो। हमारे हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मंडाविया ने health heal in India heal by India करके स्टार्ट किया, जिसमें हम लोग भारत के अंदर ही आयुर्वेद, क्योंकि हम लोगों ने अलग से मिनिस्ट्री भी बनाई हुई है। क्या नाम है मिनिस्ट्री का? आयुष। मेरा नाम है आयुषी और मिनिस्ट्री का नाम है आयुष, ऐसे याद कर लो। जो मैम पढ़ा रही है उनका नाम आयुष है और मिनिस्ट्री का नाम है, तो मेरा नाम आयुषी है और मिनिस्ट्री का नाम आयुष है। ए फॉर आयुर्वेद, वाई से योग, यू से यूनानी, एस से सिद्ध और एच से होम्योपैथी। ये ट्रेडिशनल मेडिसिन, पारंपरिक मेडिसिन पे ध्यान देते हुए हम लोगों ने ये पूरा स्टेप्स को यहाँ पर देखा है। ठीक है, तो ये एक इनिशिएटिव है इंडिया द्वारा स्टार्ट किया गया। कभी-कभी सवाल आता है कि भाई किसमें क्या चीज है, तो हमसे पूछा जा सकता है इसके अंदर कि भाई किसने यहाँ पर किस तरीके से स्टार्ट किया है। तो इसको बहुत जरूरी है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको कवर अप करिएगा। बढ़ते हैं हमारे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल है यहाँ पर जो Amazon वेब सर्विसेज इंडिया ने मिलकर के क्लाउड ट्रेनिंग स्किल्स को स्टार्ट करा है प्रोजेक्ट अंबर के तहत। प्रोजेक्ट अंबर यहाँ पर बच्चों को करीब करीब 1500 ट्रेनीज को यहाँ पर एक क्लाउड कंप्यूटिंग सिखाएगा। क्लाउड कंप्यूटिंग पता है ना आप लोगों को, क्लाउड स्टोरेज सभी लोग इस्तेमाल करते हैं ना क्लाउड स्टोरेज का। वही क्लाउड स्टोरेज जो है आपको प्रोजेक्ट अंबर के तहत सिखाई जाएगी, जिसमें हम सभी लोग मिलकर क्या करने वाले हैं, हम सभी लोग यहाँ पर क्लाउड कंप्यूटिंग की ट्रेनिंग देने वाले हैं बच्चों को, 1500 बच्चों को। 1500 ट्रेनीज रहेंगे जो यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाएंगे और उनको सिखाया जाएगा।
समझ गए मीनिंग क्या है? क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होती है? जिसमें आप स्टोरेज और डेटा प्रोसेसिंग ये सब चीजें सीखते हो जो हम लोगों को नहीं आती होती, मतलब मुझे तो नहीं आती, आप लोगों में से जिसने सीखी हुई होगी उसको जरूर आता होगा ये सारी चीजें। तो उसे ही हम क्या कहते हैं? Cloud computing. Cloud computing एक ऐसा एक मेथड होता है जिसमें स्टोरेज को रियल टाइम में इजी तरीके से कैसे सेव किया जाता है वो सब सिखाया जाएगा। उस प्रोजेक्ट का नाम है अंबर। और आप सभी लोगों से मेरी एक और गुजारिश ये है कि आप लोगों को ये लेक्चर कैसे लगते हैं, जब भी आपको करंट अफेयर दिए जाते हैं, आप लोगों के दस सेकंड लगेंगे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि लेक्चर आपको कैसा लगा है। ठीक है, आप लोगों के दस सेकंड से हम लोगों को मोटिवेशन मिलती है इसको और ज्यादा बेटर बना के आपके सामने प्रोड्यूस करने की। क्लियर हुआ सभी लोगों को यहाँ तक? बढ़ते हैं हमारे अगले आर्टिकल की तरफ। ये है एक मंदिर, देखिए इस मंदिर को, ये है, आप देखो यहाँ क्या लिखा है, इंडियन टेम्पल और ब्रैकेट में ताइवान लिखा है। तो ताइवान कंट्री में अलग से इंडियन टेम्पल स्टार्ट किया गया है इंडिया को डेडिकेट करते हुए। इंडिया के साथ अपने कल्चरल बॉन्ड्स को बढ़ाने के लिए एक अलग से टेम्पल है सबका मंदिर के करके एक नाम से। तो इसको आपने दिमाग में रखना है, सबका मंदिर एक टेम्पल, याद रखिएगा इसको, ये एक इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही आप लोगों को एक और बात याद रखनी है कि जिम्बाब्वे जो कंट्री है उसके प्रेसिडेंट को, जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट एमरसन मांगावा नए प्रेसिडेंट बने हैं अफ्रीका में पड़ने वाली जिम्बाब्वे की। तो ये एक अपॉइंटमेंट थी, क्योंकि आज के टाइम पे यूपीएससी अपॉइंटमेंट पे भी क्वेश्चन पूछते, जैसे अभी यूपीएससी ने टर्की पे पूछा है तो टर्की इजिप्ट यूपीएससी के फेवरेट है। ऐसे ही अगर एक करंट अफेयर से बनेगा क्वेश्चन तो जिम्बाब्वे पे से भी पूछा जा सकता है। और ये नाम ऐसे ऑप्शन में देते हैं जो आपने चारों ही नहीं सुने होंगे, लेकिन अगर आपने कभी लेक्चर में या कभी वैसे पढ़ा होगा तो आप इनके नाम आसानी से वहां पे लगा सकते हो। ठीक है, तो याद रख लो, सुन लो एक बार, सुन के भी याद रह जाती है बहुत चीजें, क्योंकि ऑप्शन में से आपको चूज करना होता है तो ऑप्शन में आसानी से चूज हो जाता है। नाम है एमरसन मंगावे, याद कर लेना ऐसी, एमरसन मंगा मनगांगना करके पढ़ते भाई मुझसे भी नहीं पढ़ा जा रहा है, इसे थोड़ी सी अजीब सा ही कुछ नाम है, बट कोई नहीं, ऑप्शन आएगा तो पहचान लिया जाएगा। क्लियर हुआ सभी लोगों को यहाँ तक? तो इस तरीके से आप अपने सारे करंट अफेयर्स को कवर करिएगा। आज हमने बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स करे हैं, बहुत हाई चांस है कि इनमें से ये वाला करंट अफेयर जैसे जो अवार्ड दिया गया है, जो हमारी दो एक्सरसाइजेज हुई हैं, बहुत हाई चांस है कि इनमें से किसी ना किसी एक पे सवाल बनेगा। कंप्लीट कीजिएगा इन सभी लोगों, सभी को। अगस्त के करंट अफेयर्स हमारे पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। अगस्त का हम लोगों ने पूरा सप्ताह के करंट अफेयर्स कंप्लीट कर लिए हैं। अब सितंबर स्टार्ट हो गया है और सितंबर के करंट अफेयर्स को भी आपको रेगुलरली अपलोड मिल जाएगा। बाकी आप डेली करंट अफेयर्स को मैं आपको बोलूंगी कि जरूर फॉलो करिए। डेली करंट अफेयर्स आपको बहुत हेल्प करेंगे। डेली एक बजे अपलोड किए जाते हैं, देखिएगा उनको, समझ समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत हेल्प मिलती है। बाकी आप सभी लोग इसी तरीके से पढ़ते रहिए, काम करते रहिए, खुश रहिए। धन्यवाद, जय हिंद।